हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। आज हम आपको समझाने जा रहे हैं छत्तीसगढ़ी भाषा का एमसीक्यू पार्ट वन, जिसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ी भाषा में पूछे जाने वाले प्रश्नों के मद्देनज़र हम कुछ प्रश्नों को यहाँ पर हल करने की कोशिश करेंगे। विगत कुछ वर्षों से आप देख पा रहे होंगे कि छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रश्नों में अचानक से वृद्धि कर दी गई है, इसलिए समय का नुकसान न करते हुए आप सभी के लिए एमसीक्यू के माध्यम से छत्तीसगढ़ी भाषा पार्ट वन के अंतर्गत कुछ टॉपिक को आज मैं यहाँ पर कवर कराऊंगी। तो चलते हैं सबसे पहले छत्तीसगढ़ी भाषा के क्वेश्चन नंबर वन में। क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर वन कहता है कि छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत यहाँ बोली उपबोली से प्रश्न पूछा गया है। प्रश्न कहता है गदबा खड़िया किस भाषा परिवार की बोली है? ऑप्शन ए दिया है आग्नेय, ऑप्शन बी है आस्ट्रिक, ऑप्शन सी है मुंडा और ऑप्शन डी है सभी। तो छत्तीसगढ़ के अंदर जब सर्वे किया गया तो यहाँ के लोगों से पूछा गया आप किस तरह की बोली या उपबोली बात करते हैं, तो सर्वे के मद्देनज़र यहाँ तमाम प्रकार की बोलियाँ पाई गई, जिसके अंतर्गत उपबोलियों का भी प्रभाव देखने को मिलता है। जिस तरह पूरे विश्व की भाषा को तेरह भाषा परिवार में बांटा गया है, तो जब किसी भाषा का जन्म एक मूल भाषा से होते हैं तब उसे भाषा परिवार कहते हैं। जिस तरह तेरह भाषा परिवार में चार भाषा परिवार भारतवर्ष के अंदर प्रयोग होता है, वैसे ही छत्तीसगढ़ राज्य के अंदर भी भाषा परिवार का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें हम कहते हैं भाषा परिवार के अंतर्गत हम प्रयोग करते हैं मुंडा भाषा परिवार, द्रविड़ भाषा परिवार, साथ में हम यहाँ प्रयोग करते हैं आर्य भाषा परिवार और सरगुजा के मेन पार्ट में चीनी तिब्बती भाषा परिवार का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, तो उसी के अंतर्गत गदबा और खड़िया किस भाषा परिवार के सदस्य है, यह यहाँ पर पूछा गया है। तो यहाँ देखा जाए तो हम भारत में छत्तीसगढ़ के अंदर जब हम मुंडा भाषा परिवार का इस्तेमाल करते हैं तो गदबा, खड़िया, कोरकू, मवासी, निहाली, विदहो, सौता, मांझी, मंझवार और नगेसिया जैसे बोलियाँ उपबोलियों को मुंडा भाषा परिवार के अंतर्गत मानते हैं। दोरली, दंडामी, माड़िया, मुड़िया, अबुझ माड़िया, कुड़ुक और उराव द्रविड़ भाषा परिवार के सदस्य हैं। आर्य भाषा परिवार में पूर्वी हिंदी जो आपकी अर्ध मागधी है, जिसमें अवधी बघेली के साथ सहचरी बहनों के साथ छत्तीसगढ़ का प्रभाव है। ठीक है, और चीन तिब्बत की सीमा दायरे से आए हुए व्यक्ति जो सरगुजा के मेन पार्ट में हैं, उनके द्वारा चीनी तिब्बती का इस्तेमाल किया जाता है। तो गदबा और खड़िया मुंडा भाषा परिवार के सदस्य हैं, लेकिन इस मुंडा भाषा परिवार के अलग अलग नाम हैं। इसे आग्नेय भी कहा जाता है, इसे आस्ट्रिक भी कहते हैं, इसे एशियाटिक या आस्ट्रो भाषा परिवार भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि गदबा और खड़िया आग्नेय आस्ट्रिक मुंडा भाषा परिवार के सदस्य हैं, तो इसका होगा आंसर नंबर डी। ठीक है, अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू ने क्या पूछा है? क्वेश्चन नंबर टू ने पूछा है यहाँ पर कि दक्षिणी छत्तीसगढ़ी में अगुवाई करने वाली, अगुवाई मतलब सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी हम किसको देते हैं? क्या वो खलटाही है, क्या वो लरिया है, क्या वो सरगुजिया है, क्या वो हल्बी है? अभी मैंने बताया कि जब सर्वे किया गया तो पाया गया यहाँ पर छत्तीसगढ़िया बोलने वाले व्यक्तियों में कुछ मुख्य बोली है, उपबोली है, जो अपने आप को जाति के आधार पर छत्तीसगढ़िया कहते हैं। जैसे हमारा देखा जाए तो पनकी है, जैसे हमारे लिए देखा जाए तो आपका बिंझवारी है, इसी प्रकार हमारा यहाँ पर बैगा है, सतनामी है। ये छत्तीसगढ़िया ऐसे हैं जो अपने जाति विशेष के नाम से अपने आप को पहचान देना प्रस्तुत करते हैं। कुछ ऐसे हैं जो स्थान को प्राथमिकता देते हैं, सरगुजिया, रायपुरिया, रतनपुरी, कवर्धाई, नांदगई, ठीक है ना, बिलासपुरी, ये ऐसे हैं, जशपुरी, कांकेरी, ये ऐसे हैं जो अपने जाति बल नहीं बल्कि अपने स्थान विशेष को प्राथमिकता देते हैं। कुछ इनमें ऐसे हैं जो दूसरे राज्य की भाषा से प्रभावित हैं, जैसे पश्चिमी छत्तीसगढ़ी की तरफ मराठी मिश्रित है, पूर्व छत्तीसगढ़ी की तरफ उड़िया मिश्रित है, दक्षिण छत्तीसगढ़ी की तरफ हल्बी और गोंड का प्रभाव है, तो उत्तर छत्तीसगढ़ी के अंदर सरगुजिया का प्रभाव देखने को मिलता है, यानी कि आपके वहाँ भोजपुरी का प्रभाव देखने को मिलता है। केंद्र में मानक मानी जाती है छत्तीसगढ़ी को। प्रश्न ने क्या पूछा है? दक्षिणी छत्तीसगढ़ी में अगुवाई करने वाली निम्न में से कौन सी बोली है? तो जब सर्वे किया गया तो तीन प्रकार के छत्तीसगढ़ी बोलने वालों की तादाद मिली, जिसको ध्यान में रखते हुए नरेंद्र देव वर्मा ने शिवनाथ नदी को माध्यम मानकर छत्तीसगढ़ी बोलियों के पांच वर्गीकरण कर दिए: केंद्रीय छत्तीसगढ़ी, पूर्वी छत्तीसगढ़ी, उत्तरी छत्तीसगढ़ी, पश्चिमी छत्तीसगढ़ी और दक्षिणी छत्तीसगढ़ी। जिस तरह हिंदी के पांच वर्गीकरण थे, पूर्वी, पश्चिमी, बिहारी, राजस्थानी और आपकी पहाड़ी हिंदी, वैसे छत्तीसगढ़ी के पांच वर्गीकरण थे, केंद्रीय, उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी और पश्चिमी। उनके अंतर्गत जातिगत छत्तीसगढ़ी को, स्थानगत छत्तीसगढ़ी को और बाह्य भाषाओं से प्रभावित छत्तीसगढ़ी को स्थान दिया गया, जिनमें से हर क्षेत्र विशेष में बोलियां जो थी उनमें से एक को प्रमुख दिया गया। तो यहाँ दक्षिण की तरफ देखा जाए तो छत्तीसगढ़ का दक्षिण का हिस्सा यदि हम कहें तो पश्चिम से मराठी का प्रभाव है, पूर्व से उड़िया का प्रभाव है और दक्षिण से गोंड का प्रभाव देखने को मिलता है। कुल मिलाकर यहाँ हल्बी जो है सबसे ज़्यादा प्रमुखता रखने वाली बोली मानी जाती है, क्योंकि पश्चिम में मराठी पहल करती है, पूर्व में लरिया पहल करती है, उत्तर में सरगुजिया पहल करती है, केंद्र में मानक छत्तीसगढ़ी पहल करती है। तो हल्बी जो है वो आपकी दक्षिण छत्तीसगढ़ी में अगुवाई करने वाली बोली मानी जाती है। अब आते हैं आगे। अगला है question number three. Question number three दिया है वर्णमाला से, छत्तीसगढ़ी वर्णमाला से कि सरोते का स और ख में परिवर्तन करने वाला वर्ण निम्न में से है। सरोते का स, शक्कर का श, षटकोण का श और श्रीमान जी का श। छत्तीसगढ़ी भाषा की दो सहचरी बहनें हैं जो है अवधी और बघेली। अवधी भाषा का अधिकांश वर्तनी में जो वर्णाक्षर का रूपांतरण है उनका सबसे ज़्यादा प्रभाव छत्तीसगढ़ी भाषा में देखने को मिलता है। कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ के इतिहास के बारे में मालूम है कि जो कौशल राज्य था उसके उत्तर कौशल को अयोध्या और दक्षिण कौशल को ही छत्तीसगढ़ के नाम से पुकारा जाता है। छत्तीसगढ़ की प्राचीन बोली कोसली मानी जाती है। यह कोसली जो अवध प्रांत में बोली जाती थी, इसलिए छत्तीसगढ़ी भाषा में अवधी का सबसे ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। और यही अवधी भाषा है जहाँ षटकोण का श जो है आवश्यकता के अनुसार स में भी बदलता है। जैसे कि यदि हम कहते हैं भाषा, तो छत्तीसगढ़ी भाषा में भाषा को हम भाषा भी कहते हैं। इसी प्रकार कभी-कभी ख में बदलता है, इसीलिए तो महतारी भाखा बोलकर हम इसका इस्तेमाल करते हैं। वर्षा से बरसा बन जाती है और बरखा के नाम से पुकारी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, षटकोण का श, जो ज़रूरत के मुताबिक सरोते के स और खरगोश के ख में बदल जाता है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न क्या पूछता है? अगला प्रश्न पूछता है निम्न शब्दों से छत्तीसगढ़ी तत्सम शब्द पहचानिए। ऑप्शन ए आगी, बी ध्यान, option C Apsara, option D B और सी दोनों। तो तत्सम शब्द क्या होते हैं? संस्कृत के शब्दों का बगैर किसी रूपांतरण के वही रूप हिंदी भाषा में प्रयोग किया जाए तो Sanskrit related all words used in Hindi that called तत्सम शब्द। ठीक है, तो संस्कृत के शब्दों का जब हम हिंदी में प्रयोग करते हैं तो छत्तीसगढ़ एक ऐसी भाषा परिवार की सदस्य है या ऐसी भाषा है छत्तीसगढ़ ही जो बोली जाती है आर्य भाषा में पूर्वी हिंदी से जिसका जन्म हुआ है, तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ी में भी कुछ तत्सम शब्द हिंदी की ही तरह प्रयोग किए जाते हैं। माना कि जब तत्सम से तद्भव परिवर्तन होता है तो तत्सम से तद्भव परिवर्तन में हम पाते हैं कि Sanskrit words used in Hindi that called तत्सम।
But when Sanskrit words converted into Hindi, when Sanskrit words changed into Hindi, that called तद्भव शब्द। तत्सम से तद्भव परिवर्तन करते समय वह प्राकृत भाषाओं के भी संपर्क में आता है। इसलिए छत्तीसगढ़ के अंदर कुछ शब्द ऐसे हैं जिसका मूल रूप से तत्सम रूप ही प्रयोग किया जाता है, लेकिन अपभ्रंशित होता है तो अर्ध तत्सम कहलाते हैं। प्रश्न ने पूछा है कि छत्तीसगढ़ के अंदर आगी, धियान, अप्सरा, इनमें से कौन सा ऐसा शब्द है जो तत्सम है? तो अग्नि से बना तद्भव में आग और आग से बन जाता है छत्तीसगढ़ी में आगी। लेकिन यदि हम ध्यान कहें, हम ध्यान कहें और अप्सरा कहें, क्योंकि स छत्तीसगढ़ी में आवश्यकता के अनुसार छ में बदल जाता है, इसलिए अप्सरा से अप्सरा हो जाता है। जब कोई लेटर हाफ लेटर में होता है तो छत्तीसगढ़ी क्या करता है, इस लेटर को कंप्लीट करता है और छोटी ई की मात्रा लगा देता है। तो ध्यान, त्याग कहता है, अप्सरा कहता है, मानव देवता कहता है, तो सब तत्सम। तो according to Chhattisgarhi option number D यानी कि ध्यान और अप्सरा छत्तीसगढ़ी में भी तत्सम रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है, अब आते हैं आगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका फाइव। ठीक है, बहानाबाजी, छत्तीसगढ़ी में कहते हैं बहानाबाजी, इसका उचित पर्याय वाला शब्द क्या है? ढचरा, ओखी, नौटंकी या खार। तो पर्याय क्या होते हैं? पर्याय होते हैं ऑप्शन, जिसे कहा जाता है विकल्प। ठीक है, कि एक शब्द का ऐसा संग्रह जहां विकल्प के तौर पर बहुत सारे शब्दों का भंडार होता है, समान अर्थ को प्रस्तुत करने वाले विकल्प के तौर पर शब्दों का जहां भंडार होता है उसे पर्यायवाची शब्द कहा जाता है। तो छत्तीसगढ़ के अंदर भी हर एक नाम के लिए अलग-अलग प्रकार के पर्यायवाची शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं। तो छत्तीसगढ़ी में यहाँ पर पूछा गया है कि बहानाबाजी का उचित पर्याय क्या है। तो मैंने बताया था हिंदी में भी कि हर पर्यायवाची हर जगह इस्तेमाल नहीं होता। कुछ शब्द पर्यायवाची होने के बावजूद वहाँ पर वह अपूर्ण पर्याय की तरह काम करते हैं, जिससे युग्म शब्द का निर्माण होता है। तो यहाँ कह रहे कि उचित बताना है कि बहानाबाजी के लिए प्रचलन में प्रयोग होने वाला उचित जो पर्याय है वो कौन है। तो इसका है ऑप्शन नंबर बी, ओखी, है ना। ओखी मत कर मतलब कि बहानेबाजी मत करो कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पनघट शब्द की पहचान कीजिए। ठीक है, क्या वो रूढ़ है, क्या यौगिक है, या योग रूढ़ है, या तत्सम शब्द है? तो जब हम शब्दों को बनाते हैं तो शब्दों को बनाते समय on the basis of formation three types के वर्ड्स होते हैं, traditional, combined and traditional combined words. तो रूढ़ क्या होता है? स्वतंत्र सत्ता या पहचान रखने वाला ऐसा शब्द जिसे खंड में बांटा ना जा सके, जिस परंपरा के नियम से बंधे प्रयोग होते थे वैसे ही किए जाते हैं, ऐसे शब्दों को रूढ़ कहते हैं। दो शब्दों से मिलकर बना हुआ ऐसा शब्द जिसे आवश्यकता के अनुसार दो भाग में बांटा जा सकता है, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय की प्रक्रिया से जो आया हो उसे हम यौगिक शब्द कहते हैं। लेकिन परंपरा के नियम से अगर यौगिक शब्द होकर किसी बंध जाए बंधन में, तब उसे योग रूढ़ शब्द कहते हैं। तो छत्तीसगढ़ के अंदर भी रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ का इस्तेमाल किया जाता है। घर, देवता, दानव, मानव कहता है, तो छत्तीसगढ़ी में भी ये देव हमारे लिए रूढ़ हैं। अगर वो छत्तीसगढ़ी में दवा खाना कहता है, ठीक है, रंधनी खोली कहता है, ये हमारे लिए यौगिक है। यदि दसमुड़िया कहता है, लंबोदर कहता है, तो हमारे लिए योग रूढ़ है। तो यहाँ पूछा है पनघट, यानी कि पानी वाली घाट कह रहा है, ये हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी है, यौगिक शब्द जिसे दो खंड में आसानी से बांटा जा सकता है। क्लियर? अब हम आते हैं आगे। तो कहीं आप ये समझ रहे होंगे कि हिंदी की व्याकरण की तरह छत्तीसगढ़ी का भी पूरा व्याकरण है जो हिंदी को फॉलो करता है। ठीक है, तो हिंदी को नियम को निभाता है छत्तीसगढ़ी व्याकरण, जो संस्कृत से हिंदी और हिंदी से फिर छत्तीसगढ़ी में लिखा गया। कुल मिलाकर छत्तीसगढ़ी भाषा पर तीन भाषाओं का विशेष प्रभाव देखने को मिलता है। कहीं यह कुछ नियम संस्कृत को फॉलो करता है, कहीं यह कुछ नियम इंग्लिश को फॉलो करता है, और अधिकांश ये हिंदी के अनुसार ही लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं कि छत्तीसगढ़ी उपसर्ग की पहचान कीजिए। तो उप का मतलब होता है करीब का, पास का, नज़दीक का, और सर्ग का मतलब होता है सृष्टि करना। किसी भी धातु शब्द से पहले जुड़कर यदि उस शब्दपन में नयापन, बदलाव या विकार उत्पन्न करता है तो किसी भी शब्द के पहले जुड़ने वाले शब्दांश को उपसर्ग कहा जाता है। छत्तीसगढ़ी भाषा के अंतर्गत भी हम संस्कृत, हिंदी और कहीं ना कहीं विदेशज उपसर्गों का प्रयोग करते हैं, परंतु कुछ उपसर्ग ऐसे हैं जो छत्तीसगढ़ी के ही विदेशज नहीं, देशज नहीं, बल्कि छत्तीसगढ़ी से ही उत्पत्ति है, स्वदेशज। तो यहाँ पर दिया है option number A none, option number B खड़, ऑप्शन नंबर सी अन और ऑप्शन नंबर डी सभी।
तो जहाँ संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी और अरबी फारसी के उपसर्ग प्रयोग किए जाते हैं, तो छत्तीसगढ़ी के अंदर कुछ स्पेशली छत्तीसगढ़ी शब्दों को प्रयोग करने के लिए छत्तीसगढ़ के उद्भव से ही छत्तीसगढ़ी उपसर्गों का इस्तेमाल होता है। नन जतिया बोलता है, ठीक है, इसी प्रकार खड़खड़हा बोलता है, खड़बाज कहता है, आन गांव आन घर कहता है। तो ये तीनों जो हैं वो छत्तीसगढ़ी उपसर्ग हैं, मतलब कि छत्तीसगढ़ी उपसर्ग की पहचान कीजिए कहता है। तो ऑप्शन नंबर डी कि तीनों छत्तीसगढ़ी से ही उत्पन्न होने वाले आपके उपसर्ग शब्द हैं, ठीक है। अगला प्रश्न पूछता है, निम्न भिन्न उपसर्ग वाले शब्द की पहचान कीजिए। अब यहाँ पर दिया हुआ है कनघटोर, कनमनहा, कंटेटरा और कमचील। इसमें से डिफरेंट वन फ्री आपका प्रीफिक्स वाला वर्ड कौन सा है, इसको आपको पहचानना है। तो कह रहा है कि भिन्न उपसर्ग, सारे शब्दों में उपसर्गों का इस्तेमाल किया हुआ है ऐसा ऑप्शन दिया है, लेकिन इसमें से कोई एक ऐसा शब्द है जिसमें उपसर्ग का प्रयोग सही नहीं है या अलग प्रकार के उपसर्ग का इस्तेमाल किया गया है। तो कनघटोर जो सुनकर भी अनसुना करता है तो उसे कनघटोर कहते हैं, तो कन प्रीफिक्स इक्वल इसमें सही है। कनमनहा मतलब जो आनाकानी करता है, अनसुना करता है, उसे कनमनहा कहते हैं। कनटेटरा जिसकी आंखें थोड़ी सी भैंगी होती है, लेकिन कमचिल जो होता है बांस की पतली पतली स्ट्रिप होती है जो घर बनाते समय खपरेल के नीचे रखा जाता है। तो इसमें से तीन में तो उपसर्ग का प्रयोग सही है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है जो भिन्न उपसर्ग वाले शब्द की पहचान करने बोल रहा है, यानी कि इसमें से भिन्न है क्योंकि इसमें उपसर्ग का इस्तेमाल है ही नहीं, ठीक है। अब आते हैं आगे। अगला प्रश्न आपका क्या पूछ रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है गिजगिजहा शब्द का स्त्री सूचक बनाने हेतु, ध्यान रखिएगा गिजगिजहा एक ऐसा शब्द है जिसका फेमिनाइन बनाने के लिए हम कौन सा प्रत्यय यूज करेंगे। तो किसी भी शब्द का जो पुल्लिंग है यदि उसका स्त्रीलिंग परिवर्तन किया जा रहा है तो कभी-कभी पुल्लिंग से स्त्रीलिंग का प्रयोग करने के लिए हमारे द्वारा यहाँ इस्तेमाल किए जाते हैं कुछ प्रत्यय जिसे स्त्री प्रत्यय कहा जाता है। उसी प्रत्ययों के अनुसार यहाँ पूछा गया है कि किस प्रत्यय का इस्तेमाल करेंगे जिससे गिजगिजहा का स्त्री सूचक शब्द बन जाएगा। तो यहाँ पर दिया है ई, ही, आई और आई। तो आंसर इसमें क्या होगा, जब हम देखें तो आ से ई कन्वर्ट करते तो बेटा बेटी सारा सारी हो जाता है।
जब हम आई का प्रयोग करते हैं तो इससे स्त्री सूचक नहीं बल्कि भाववाचक शब्द बनता है, जैसे मुरुखई, सुघरई, करुई। हम आई का प्रयोग करते हैं तो चघाई, खवाई, पियाई बनता है। लेकिन यदि गिजगिजहा कह रहे हैं तो गिजगिजहा कहने के लिए जब प्रयोग किया जा रहा है तो हम यहाँ ही का प्रयोग जो है वो कर देंगे। तो हा को हम किस में बदल देंगे? ही में बदल देंगे, तब यहाँ गिजगिजहा हो जाएगी गिजगिजही। अब आपका प्रयोग कहता है कि क्या ई का भी इस्तेमाल होगा? तो हाँ, एक तरफ से देखा जाए तो हम ई का प्रयोग करेंगे, लेकिन गिजगिजे ही कहेंगे तो यहाँ हा को ही में बदला जाता है, ना कि ई में। तो सारा से सारी हो जाती है, दुल्हा से दुल्ही हो जाती है, तो गिजगिजहा से गिजगिजही हो जाती है। तो यहाँ ऑप्शन में अगर देखा जाए तो दोनों का इस्तेमाल होगा। तो प्रश्न में ऑप्शन थोड़ा सा गलत हम कह सकते हैं। यहाँ ऑप्शन दे सकते हैं ए और बी दोनों, कि हम आ को ई में बदलते तो गिजगिजहा में यदि हम ई की मात्रा लगा दें तो गिजगिज ही हो जाएगा, या हम सीधे से हा को ही में बदल दें, जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, क्लियर हो गया। ठीक, अब आते हैं आगे। आगे प्रश्न पूछता है कि रामायण के पाठ करवाए ले मन शांत होथे। रामायण के पाठ करवाए ले मन शांत होथे वाक्य में संज्ञा है। ठीक है, तो यहाँ कहा है रामायण के पाठ करवाए ले मन शांत होथे वाक्य में संज्ञा है। क्या वो भाववाचक है, क्या वो जातिवाचक है, क्या वो व्यक्तिवाचक है, क्या वो समूहवाचक है? तो भाववाचक संज्ञा क्या होती है? संज्ञा शब्द के गुण, दोष, मनोभावों का जो बोध कराती है उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि दया, मया, करुणा, मोह। जातिवाचक एक ही प्रकार का अनेक व्यक्ति या प्राणी या वस्तु की जाति का बोध, कुकुर, बिलई, ममा, कका, फूफू, है ना, ये सब हमारे लिए जातिवाचक संज्ञा है, है ना। कुकुर, बिलई कहता है तो व्यक्तिवाचक एक ही प्रकार का व्यक्ति, वस्तु, स्थान का नाम का बोध करा रहा है तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है। स्थान, दिशा, यदि कहता है आपका ग्रंथ, पुस्तक आदि के नाम हमारे लिए, नदी, पर्वत, पहाड़ के नाम व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ठीक है, पुस्तकों के नाम व्यक्तिवाचक। और समूह मतलब एक ही प्रकार का अनेक व्यक्ति या प्राणी के समूह का बोध हो, तो बर्दी कहता है, झोथा कहता है, गुड़ी कहता है, पंच कहता है, बैठक कहता है, तो समूहवाचक संज्ञा। अब पूछा रामायण के पाठ, क्या बोल रहा है? रामायण के पाठ। तो रामायण एक ग्रंथ है, एक रामायण एक पुराण है, उसका पाठ करवाने से मन शांत होता है। तो जहाँ किसी व्यक्ति, स्थान, इसी प्रकार पुस्तक, दिन, महीने, पर्व, त्योहार के नाम बताता है तो व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है। तो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब आते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका इलेवन नंबर का कि घीव माँ कुछो मिले हावय वाक्य में सर्वनाम है।
अब छत्तीसगढ़ी में जो आपका घी होता है उसको घी कहा जाता है। संस्कृत में वो घृत है, जो हिंदी में घी बना तो छत्तीसगढ़ी में उसे घी कहते हैं। कुछु मिले हावय कहता है, तो सर्वनाम बताना है, क्या वो निश्चित है, क्या अनिश्चित है, क्या संबंध है कि प्रश्न है। जब किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु पास या दूर में हो, उसके नाम का सर्वनामिक रूप प्रयोग होगा तो उसे हम निश्चित सर्वनाम कहेंगे। ठीक है, पास या दूर में रहने वाले व्यक्ति या वस्तु की निश्चितता का बोध कराने वाला सर्वनाम निश्चित सर्वनाम है। जब कोई सर्वनामिक शब्द जो निश्चित ना हो, चाहे वो पास में हो या दूर में हो, जहाँ किसी निश्चितता का बोध ना हो, उसे अनिश्चित सर्वनाम कहा जाता है। एक सर्वनाम का दूसरे सर्वनाम से जब संबंध बताया जाता है तो संबंध सूचक सर्वनाम होते हैं, और जहां किसी व्यक्ति विशेष से प्रश्न पूछा जाए तो ऐसे सर्वनाम प्रश्नवाचक सर्वनाम होते हैं। यदि हम ए हर ओ हर कहते हैं तो निश्चित हो जाता है, जे जो जौन ते तो तौन कहते हैं तो संबंध हो जाता है, कौन केकर काकर यदि कहता है ये सब हमारे लिए प्रश्नवाचक हो जाता है। लेकिन यदि वो कहता है कछु, है ना, यदि कहता है कुछू, ठीक है, यदि वो कहता है कहूँ, ठीक है, तब ये हमारे लिए अनिश्चित सर्वनाम होता है। अब कहते हैं घी में कुछू मिले है का, है ना, तो घी में कुछ मिला है क्या कहता है, तो निश्चित नहीं है कि घी में क्या मिला है, इसलिए होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब आते हैं आगे। आगे प्रश्न आपसे पूछ रहा है यहाँ पर विशेषण से, ठीक है, कि गाड़ा भर धान पानी में फींज गए, वाक्य में विशेषण बताइए। तो विशेषण क्या होता है? किसी भी संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाला। संज्ञा क्या होती है? किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को बताने वाला। सर्वनाम क्या होते हैं? संज्ञा के बदले प्रयोग होने वाला शब्द सर्वनाम होता है। तो गाड़ा भर धान कहता है, गाड़ा भर धान पानी में भींज के कहता है, फिंज के कहता है, भीग के कहता है, तो किस प्रकार का विशेषण है? क्या वो परिमाण है, क्या वो संख्या है, क्या वो तुलना है, क्या वो गुण है? तो यदि किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण दोष संबंधी विशेषता बताता है, जब किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण दोष संबंधी विशेषता बताता है तो संज्ञा और सर्वनाम के गुण, रूप, रंग, आकार, प्रकार, स्वाद, गंध, दिशा, देश, राष्ट्रीयता, धर्म संबंधी यदि बातों का वो गुणात्मक रूप में विशेषता बताता है तो गुणवाचक विशेषण होता है। ठीक है, हरियर, लाली, पियर कहता है, कच्चा पक्का कहता है, सूखा कहता है, ठीक है, सोझ कहता है, सलख कहता है, इसी प्रकार रायपुरिया बिलासपुरिया कहता है, करू कस्सा कहता है, तो सब गुण हैं। ठीक है, दूसरा जब किसी गुण विशेष के कारण एक की तुलना दूसरे से या सभी से करता है तो वहाँ तुलनात्मक विशेषण होता है। मोर बैला ले तोर बैला ह मोठ दिखत है, छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया कहता है, तो यहाँ पर वो तुलनात्मक विशेषण हो जाता है। जब न्यूमेरिकल्स क्वालिटी बताता है, एक दो दस पंद्रह दोनों तीनों पहलावत दूसरावत, तब वो न्यूमेरिकल्स क्वालिटी बताते हैं ना, संख्यावाची। लेकिन यदि वो मेजरमेंट बताता है, मेजरमेंट बताता है, नाप तौल संबंधी विशेषता बताता है, तो परिमाणवाचक विशेषण होते हैं। यदि वो कहता है ठोमहा भर, मुट्ठी भर कहता है, सूपा भर कहता है, एक किलो दो किलो कहता है, सवा किलो अढ़ाई पौन किलो कहता है, ठीक है। इसी तरह यदि वो कहता है एग्जाम्पल के तौर पर क्या, कुरो भर धान कहता है, गाड़ा भर धान कहता है, पैली कहता है, ठीक है, काठा कहता है, खंडी कहता है, गाड़ा कहता है। तो छत्तीसगढ़ी में माप के लिए बहुत सारे प्रभाव हैं। यदि परिमाणवाचक की बात करें तो गहराई नापने के लिए अलग मापक होते हैं, लंबाई नापने के लिए अलग मापक होते हैं, दूरी के लिए अलग होते हैं और कुल मिलाकर अनाज के मापने के भी मापक अलग होते हैं। कहने का मतलब है मूड़ भर गहरा कह रहा है तो हमारी गहराई नापता है, ऊंचाई नापता है, ठीक है। इसी प्रकार बटकी भर भात कहता है तो मात्रा बर्तन के अनुसार हो जाती है। इसी तरह धान को गिन मापने के लिए हम बोरे का इस्तेमाल करते हैं, तो कहते हैं दो बोरा धान, पंद्रह बोरी धान, इसी प्रकार एक काठी धान, दो काठी धान कहते हैं। तो उसी तरह गाड़ा भर धान कह रहा है तो परिमाणवाचक विशेषण की श्रेणी में आता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, परिमाणवाचक विशेषण, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में। सेवंती के फूल हर, सेवंती के फूल हर अब्बड़ फूलिस वाक्य में क्रिया बताइए। तो शब्द के जिस रूप से किसी भी कार्य का करना या किसी भी कार्य का होना पाया जाता है तब उसे कही जाती है क्रिया, ठीक है। तो क्रिया कर्म के आधार पर दो प्रकार की, सकर्मक और अकर्मक। रचना के आधार पर क्रिया होती है सामान्य, यौगिक, नाम धातु, प्रेरणार्थक, पूर्वकालिक और अनुकरणात्मक, ठीक है। तो जहां सामान्य तौर पर किसी भी कार्य का होना पाया जाए उसे सामान्य क्रिया कहेंगे। जहां दो क्रियाओं को जोड़ दिया जाता है और उसे क्रिया का रूप दिया जाता है तो यौगिक क्रिया कहेंगे। जब कर्ता किसी कार्य को करना करके दूसरे को कार्य हेतु प्रेरित करता है तो वो प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती है। लेकिन जब किसी संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के शब्द को लेकर उसे क्रिया का रूप दिया जाता है तब हम उसे नाम धातु क्रिया, नॉमिनेटिव वर्ब या डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ब के नाम से जानते हैं। यह है सिंपल वर्ब, यह है ज्वाइंट वर्ब, यह है डेमोन्स्ट्रेटिव वर्ब और यह है हमारा कॉजेटिव वर्ब। तो यदि हम कहते हैं हथियाना लतियाना तो वह बढ़िया मीठ मीठ गोठ गोठियाइस बोलते हैं।
ओहर ओला लतियाइस बोलते हैं, राधा ह मोहन ला अपनाइस बोलते हैं। इसी तरह फूलना, जो हमारा जो एग्जाम्पल है फूलना, फूल से फूलना हो गया, ठीक है। तो यहाँ कह रहा है कि फूल हर अब्बड़ फूलिस कह रहा है, है ना, कि फूल खिला कहते हैं ना, है ना, फूल खिला कहते हैं। तो जहाँ पर हम कहते हैं संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण का शब्द को लेकर यदि हम उसे क्रिया का रूप दे रहे हैं तब वह हमारे लिए नाम धातु क्रिया कहती। तो सेवंती के फूल हर अब्बड़ फूलिस कहते हैं। आम फला बोलते हैं, आम जो है फल से हमने उसे फला बना दिया, फल जो है उसे फला बना दिया, वैसे ही यहाँ पर फूल से फूलिस कहकर नाम धातु क्रिया बन जाती है। अब आते हैं अगले प्रश्न में, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा 14 नंबर का, तू मन खेल खेलत हावव, वाक्य में काल बताइए। शब्द का वो रूप जिससे किसी कार्य के करने या उसके होने के समय का बोध होता है उसे हम काल कहते हैं। छत्तीसगढ़ी में भी तीन प्रकार का काल होता है, जिसमें हम वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल को जानते हैं। वर्तमान काल सतत कार्य प्रवाह वाला होता है। भूतकाल को छत्तीसगढ़ी में पछम बेरा भी बोलते हैं और आपके भविष्य काल को अवैया बेरा या हम आगामी छत्तीसगढ़ी में आगामी बेरा या अवैया बेरा के नाम से जानते हैं। कुल मिलाकर प्रश्न दिया है, तुमन खेल खेलत हावव। छत्तीसगढ़ी में यदि हम काल की बात करें तो ध्यान रखिएगा कि संस्कृत की तरह यहाँ भी फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन और एक वचन और बहुवचन के अनुसार कुछ प्रत्यय शब्द हैं जो जोड़े जाते हैं। वर्तमान काल के सहायक के तौर पर जात हौं, जात हस, जात हे हो जाता है। भूतकाल में मैं हर काम करे या मैं हर काम करें, तैं हर काम करेस, ओ हर काम करिस हो जाता है, ठीक है। और भविष्य काल में मैं हर काम करहूँ या मैं हर काम करिहा, तैं हर काम करबे, ए हर या ओ हर काम करही या करी है हो जाता है, ठीक है। तो मैं जाहूँ, तैं जाबे, वो जाही भविष्य काल में। मैं गयो, तैं गएस, ओ गईस भूतकाल में, और मैं जात हूँ, तैं जात हस, ओ हर जात है वर्तमान काल में प्रयोग होता है, ठीक है। दूसरी बात, जब कंटिन्यूशन बताते हैं तो हिंदी में हम रहा, रहे, रही लगाते हैं। तो पढ़ रहा हूँ वर्तमान में, पढ़ रहा था भूतकाल में, पढ़ रहा होगा भविष्य काल में कहते हैं। तो उसी कंटिन्यूशन के लिए छत्तीसगढ़ी में हम हावव जैसे शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तू मन खेल खेलत हावव, तुम लोग खेल खेल रहे हो। तो कभी भी अगर ऐसी सिचुएशन आती है तो सेंटेंस को हिंदी में कन्वर्ट करने की कोशिश कीजिए और उसके अनुसार टेंस को आइडेंटिफाई करने की कोशिश कीजिए। तो सामान्य वर्तमान क्या होता है? जहाँ सामान्य तौर पर वर्तमान होता है, तो मैं हर पढ़त हूँ कहता है तो सामान्य वर्तमान है। अपूर्ण वर्तमान क्या होगा?
मैं हर पढ़त हावों कहता है, तो तू मन खेलत हावो मतलब सेकंड पर्सन को कंटिन्यूशन बता रहा है, तो होगा हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी, तू मन खेलत हावो। पूर्ण वर्तमान काल क्या होगा? तू मन खेल डरे हो, तुम मन खेल चुके हो कहता है कि तुम लोग खेल चुके हो, तुम पढ़ डाले हो कहता है, तो ये हमारे लिए पूर्ण वर्तमान होगा। संभाव्य वर्तमान, जहाँ पर वर्तमान में कार्य की संभावना हो वहाँ संभाव्य वर्तमान होगा। लइका पढ़त हो है, ठीक है ना, लइका खात हो ही, मतलब बच्चा पढ़ता हो खाता हो कहता है। तो कुल मिलाकर जब हम कंटिन्यूशन बताते हैं तो जो हव है उसे हावों के रूप में प्रस्तुत करते हैं। मैं पढ़त हव से मैं पढ़त हावों कहता है, तो क्रिया का मूल धातु जो होगा उसमें त के साथ में हावों का प्रयोग जो है वो करते हैं, ठीक है। सॉरी, अब आते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बल प्रदायक निपात। तो निपात क्या होता है? सॉरी, निपात का मतलब होता है जो कहीं भी गिर पड़े, जिसका इस्तेमाल कहीं भी वाक्य में रख दिया जाता है। तो बल प्रदान करने के लिए किस निपात का इस्तेमाल किया जाता है? तो निपात का मतलब होता है जो कहीं भी गिर पड़े, अर्थात वाक्य में बल देने के लिए जिसका प्रयोग हम कहीं भी रख देते हैं उसे निपात कहा जाता है, ठीक है। दूसरी बात, छत्तीसगढ़ी के अंदर कुछ बल प्रदान करने वाले निपात इस्तेमाल किए जाते हैं, जिसमें है इच, भर, तक, यानी कि हम कहते हैं ना छत्तीसगढ़ी में च, एच, एच ए, ऐसे प्रत्यय शब्द हैं जो पल प्रदान करने के लिए, बल प्रदान करने के लिए होते हैं। हिंदी में हम ही का प्रयोग करते हैं ना, हिंदी में हम ही का प्रयोग करते हैं, इतना ही बचा है। तो छत्तीसगढ़ी में अतकेच बचे हैं बोलते हैं, एतकेच बचे हैं बोलते हैं, ठीक है ना, महीच कर लेते हूँ, तहीच कर ले बोलते हैं, तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। हिंदी में कब तक खाओगे, पेट के भरने तक, तो पेट भर भात खाए हूँ कह के इसका भी इस्तेमाल किया जाता है। साथ में तक, यहाँ तक, वहाँ तक, है ना, जब तक जान है तब ले तब तक इसका भी प्रयोग किया जाता है। तो कुल मिलाकर बल प्रदाय करने के लिए छत्तीसगढ़ी में सभी प्रकार के बलवाची प्रत्यय का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब हम आते हैं आगे।
नीचट तथा बढ़ियन का प्रयोग, नीचट तथा बढ़ियन का प्रयोग किस रूप में वचन परिवर्तन के समय किया जाता है? क्या वो उसे प्रत्यय की तरह इस्तेमाल करता है, क्या उपसर्ग की तरह इस्तेमाल करता है, क्या वो मूल शब्द है, क्या कोई भी आंसर इसमें से सही नहीं है। तो नीचट और बढ़ियन, तो वचन क्या होते हैं? संज्ञा और सर्वनाम की जो संख्या संबंधी बोध कराता है उसे वचन कहा जाता है। शब्द का वो रूप जो संज्ञा और सर्वनाम की एकता या उसकी बहुलता का बोध कराता है उसे वचन कहा जाता है। छत्तीसगढ़ी में वचन बदलने के लिए हिंदी की तरह ही कुछ नियम प्रयोग किए जाते हैं, जहां कुछ शब्द उपसर्ग की तरह और कुछ शब्द प्रत्यय की तरह जोड़े जाते हैं। मन, इसी प्रकार जन, इसी प्रकार मनन, पंच और पंचन का प्रयोग हम यहाँ पर सब सबो सब्बो, जम जमे जम्मो की तरह इस्तेमाल करते हैं जब बहुवचन का निर्माण करते हैं। तो तभी तो लइका से लइका मन, हम पंच मन, तुम पंचन मन, लइका मनन ला, ठीक है, लइकेच लइका जैसे शब्द का भी इस्तेमाल बहुवचन के तौर पर किया जाता है। ठीक है, कन कुन किन का भी प्रयोग करते हैं जब हम हिंदी में सारा बोलते हैं तो थोर कन, अब्बड़ कन, खूब कन का भी प्रयोग होता है। लेकिन कुछ शब्द ऐसे हैं जो उपसर्ग की तरह प्रयोग होते हैं, जैसे गंज, खूब, बहुत, अब्बड़, उन्हीं में है नीचट और बढ़ियन। इसका प्रयोग जो है नीचट और बढ़ियन, इसका प्रयोग उपसर्ग की तरह बहुवचन बनाने के लिए किया जाता है। नीचट बैला, बढ़ियन आदमी, ऐसा प्रयोग जो है वो किया जाता है उपसर्ग की तरह। ठीक है, अब आता है हमारे लिए अगला प्रश्न। तो इसमें ध्यान रखिएगा कि वचन बदलने के लिए न केवल प्रत्यय, कुछ उपसर्ग हैं, जैसे सब्बो झन, खूब झन, अब्बड़ झन, गंज कन, बहुत कन, इसका प्रयोग जो है वो वचन परिवर्तन के समय किया जाता है उपसर्ग की तरह। ठीक है, और अगर हम कहें प्रत्यय की तरह तो मन, मनन, पंच, पंचन जैसे शब्द का प्रयोग, झन और लोग के लिए जो इस्तेमाल होता है जन, उसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। तो <clears throat> जब वो झन कहता है तो हिंदी में जन है, दो जन, खूब जन, बहुत जन, छत्तीसगढ़ी में दो जन, चार जन बोलते हैं। लेकिन यदि वो प्रयोग करता है वहाँ झन जाबे, तब वो एक नकारात्मक शब्द बन जाएगा। ठीक है, <clears throat> अब आते हैं अगला, नोनी का बहुवचन शब्द बताइए। नोनी छत्तीसगढ़ी में लड़की को कहा जाता है। ठीक है, तो बहुवचन बनाने के लिए हम किस शब्द को उचित रूप से देखेंगे? तो गंज। अब देखिए गंज शब्द जो है वो एक ऐसा शब्द है जो उपसर्ग की तरह बहुवचन के लिए प्रयोग तो होता है, परंतु गंज कन घोड़ा, गंज कन खिलौना, गंज कन <clears throat> मनखे, इसका प्रयोग करेंगे तो गंज कन मनखे मनुष्य के लिए गंज शब्द का इस्तेमाल नहीं होता, ठीक है। अब आप कहेंगे मैडम हमारे यहाँ तो बोलते हैं गंज कन आदमी आ रही हैं, तो उसका प्रयोग वहाँ पर गलत है। तो गंज का प्रयोग मनुष्य के लिए नहीं होता, तो नोनी में गंज नोनी का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। दूसरे के बाद <clears throat> खूब का प्रयोग भी वस्तु विशेष के लिए किया जाता है। खूब कन खाए के, खूब कन खिलौना, है ना, तो इसका प्रयोग भी वस्तु विशेष के लिए किया जाता है, ठीक है। अब इसी तरह नोनी च नोनी मतलब लड़कियां ही लड़कियां, यदि हम कहें तो इसका उचित प्रयोग देखें तो नोनियों जैसा कोई भी शब्द नहीं होता। अब आप कहेंगे कि हमारे यहाँ उच्चारण में तो इसके प्रयोग हैं, तो ध्यान से समझिएगा <clears throat> कि गंज और आपका खूब है, इसका प्रयोग वस्तु विशेष के लिए, जीव जंतुओं के लिए हो सकता है, लेकिन मनुष्य विशेष के लिए गंज और खूब का प्रयोग नहीं होता। खूब झन आदमी आए रही हैं बोलते हैं ज़रूर, खूब झन आदमी बोलेंगे, लेकिन खूब नोनी या गंज नोनी ऐसा प्रयोग हम नहीं करेंगे। कहने का मतलब क्या है कि प्रश्न ने क्या पूछा, नोनी का बहुवचन शब्द बताइए, तो नोनी के साथ में नोनी मन हो सकता है, नोनी च नोनी हो सकता है, परंतु गंज नोनी और खूब नोनी का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। समझ में आ गया, डाउट क्लियर हो गया। किसी प्रकार की कोई अगर दिक्कत हो तो वीडियो में मैंने सारी चीज़ों को आपको जब छत्तीसगढ़ी भाषा समझाई थी तो जेंडर के टाइम में सारा चीज़ मैंने कवर करवाया था, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन में। <clears throat> क्वेश्चन नंबर एटीन, ठीक है। अच्छा, अब है मर्द का स्त्री सूचक शब्द है। ऑप्शन नंबर ए है मर्दी, ऑप्शन नंबर बी है तिरिया, ऑप्शन नंबर डी है दाई, ऑप्शन नंबर डी सी के दाई के बाद ऑप्शन नंबर डी है डोकरी। मर्द जो है इसे हम हिंदी में मर्द कहते हैं, तो यहाँ पर स्त्री सूचक पूछ रहा है, माने कि ये क्वेश्चन आपका अपोजिट जेंडर से पूछ रहा है, ठीक है ना। तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अपने ही गुण, स्वभाव, प्रकृति में एक दूसरे से बिल्कुल विपरीत होते हैं। ऐसे शब्दों को विपरीतार्थक शब्द कहा जाता है, विलोम शब्द कहा जाता है, उल्टे अर्थ वाले शब्द कहा जाता है, जो पहले से स्वतंत्र होते हैं। कुछ विपरीतार्थक लिंग के रूप में स्वतंत्र होते हैं। कभी हम विलोम शब्द बनाने के लिए कुछ नेगेटिव प्रीफिक्स को यूज़ करते हैं और कभी-कभी फेमिनाइन को में कन्वर्ट करने के लिए नेगेटिव प्रीफिक्स को छोड़कर हम स्पेशल तरीके से फेमिनाइन सफिक्स को यूज़ करते हैं और वो अपोजिट जेंडर बना देता है, ठीक है। आगे समझ, जैसे मोर से मोरनी बना देते हैं, ऊँट से ऊँटनी बना देते हैं, बाघ से बाघिन बना देते हैं, नाग से नागिन बना देते हैं। लेकिन <clears throat> दई ददा, भाई बहनी, कका काकी, मम्मा मामी, बुढ़वा बुढ़िया, बछवा बछिया, इसमें किसी प्रकार के कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं होती। अवई जवई, खवई पियई, चघई उतरई, कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ पूछ रहा है कि मर्द का स्त्री सूचक क्या है, तो मर्दी जैसा कोई शब्द नहीं होता। दाई जो अपोजिट जेंडर है किसकी, ददा की। इसी तरह डोकरा के अपोजिट जेंडर है डोकरी, तो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी तिरिया, क्योंकि मर्द का स्त्री होता है, नर का नारी है, स्त्री का पुरुष होता है। छत्तीसगढ़ी में पुरुष को छत्तीसगढ़ी में संस्कृत की तरह, हिंदी की तरह मर्द कहते हैं, तो औरत को मर्द का औरत होता है, स्त्री का पुरुष होता है। तो मर्द यदि हम पुरुष को कह रहे हैं तो तिरिया छत्तीसगढ़ी में औरत यानी स्त्री को कहा जाता है। तो मर्द का स्त्री सूचक है ऑप्शन नंबर बी तिरिया। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। Question number nineteen, question number nineteen ने क्या पूछा है, समोच्चारित शब्द का अर्थ भेद स्पष्ट कीजिए। कनिया और कनिहा, ठीक है, तो कनिहा और कनिया ये समोच्चारित है। कभी-कभी एक समान कुछ शब्द उच्चारित हो जाते हैं इसलिए समोच्चारित हो जाते हैं, एक समान सुनाई देते हैं इसलिए समश्रुत हो जाते हैं, एक ही रूप के होते हैं इसलिए हम उसे समरूपी कहते हैं, परंतु जब हम लिखते हैं और उसके अर्थ को जानते हैं तो भिन्न सा अर्थ देता है। तो ऐसे शब्दों को समोच्चारित, समश्रुत, समरूपी या भिन्नार्थक शब्द कहा जाता है। और इसी का अर्थ हमको बताना है कि छत्तीसगढ़ी में कनिहा क्या है और कनिया क्या है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए दिया है लड़की और लकड़ी, ऑप्शन नंबर बी है कमर और लड़की, ऑप्शन नंबर सी है कमर और लकड़ी, और ऑप्शन नंबर डी है लकड़ी और कमर। आपको मालूम है छत्तीसगढ़ी में कनिहा कमर को कहा जाता है, कनिहा कमर को कहा जाता है, और कनिया छत्तीसगढ़ी में कन्या का अपभ्रंशित रूप है। तो इसका अर्थ है कमर और इसका अर्थ है लड़की। ठीक है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगर आपने इस तरह ध्यान लगा के पढ़ा होगा तो ध्यान से समझेंगे कि जिस शब्द का जो अर्थ निर्धारित करता है वह उसके नीचे ही होना ज़रूरी है। और कन्या का मतलब होता है लड़की, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। तो अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, युग्म शब्दों के प्रयोग में किसका युग्म पृथक है। यहाँ पर छत्तीसगढ़ी में युग्म शब्द दिया है। युग्म का मतलब क्या होता है कि छत्तीसगढ़ के अंदर या हिंदी भाषा के अंदर आवश्यकता के अनुसार हम कुछ शब्दों का जोड़ा हमेशा इस्तेमाल करते हैं। जब हम द्वंद्व समास वाले शब्दों को एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं तो वहाँ पर समाहार द्वंद्व के लिए प्रयोग होने वाले कुछ एग्जाम्पल देखते हैं कि जहाँ दोनों पद की प्रधानता होती है वह द्वंद्व समास होता है, जहाँ two opposite gender, two opposite words होते हैं या ऑल टाइम पीरियड आने वाले पेयर में आने वाले वर्ड्स होते हैं। तो छत्तीसगढ़ी भाषा के अंदर भी युग्म शब्द का इस्तेमाल होता है। तो क्वेश्चन पूछे निम्न में से कौन सा है जिसका इस्तेमाल युग्म में सही नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए है किसा धंधा, ऑप्शन नंबर बी है चिखला कादो, ऑप्शन सी है एकर एकरा और ऑप्शन डी है तेल फूल। तो छत्तीसगढ़ी में एकर और एकरा कहता है इसका जो युग्म है वो सही नहीं है, जबकि कहानियों को कहने के लिए किस्सा धंधा, कीचड़ के लिए चिखला कादो और तेल फूल चुपर ले, ऐसा तेल को हाथ पैरों में लगा लो, ऐसे के लिए जोड़े में होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है यह इसका आंसर है कि इसका जोड़ा सही नहीं है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 21, सराप का विलोम। छत्तीसगढ़ी में सराप का विलोम शब्द पहचानिए कहता है। छत्तीसगढ़ी में अपभ्रंशित हो जाते हैं वर्णाक्षर अवधि के प्रभाव से, तो शक्कर का श जो है वो आवश्यकता के अनुसार स में बदलता है। तो शराब कह रहा है जहां आर्य वर्ण भी टूट रहे हैं, तो हिंदी में यदि वो श्राप कहता है, हिंदी में यदि वो श्राप कहता है तो श्राप का विलोम जो होगा वो आशीर्वाद होगा। तो शराब कह रहा है तो खराब भी नहीं होगा, चारी मतलब बुराई होता है, बड़े मतलब उसकी प्रशंसा होती है, तो छत्तीसगढ़ी में होगा इसका आंसर शराब का विलोम शब्द आशीष, मतलब श्राप का आशीष होगा। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 22, छत्तीसगढ़ी कहता है पानी गिरही तभे तो धान उपजही। सेंटेंस कहता है पानी गिरही तभे तो धान उपजही, वाक्य में, वाक्य में काल है संभाव्य भविष्य, हेतु हेतुमत भविष्य, पूर्ण भविष्य और अपूर्ण भविष्य। मैंने बताया जब किसी कार्य का आगामी समय में होने का सूचक हो तो उसे अगम बेरा यानी कि भविष्य काल कहते हैं। सामान्य तौर पर कोई कार्य भविष्य की बात करता है तो सामान्य भविष्य काल होगा। जैसे राधा नाचही, मैं पढ़ूं, तय गाबे कहता है, तब यहाँ पर सामान्य भविष्य होगा। संभाव्य मतलब भविष्य में संभावना हो कार्य के प्रति, राधा आही हो सकत है, राधा पढ़ी यदि कहता है तो संभावना है। इसी प्रकार यदि भूतकाल की एक क्रिया पर दूसरी क्रिया निर्भर हो तो हेतु हेतु मत भूतकाल।
यदि भूतकाल भविष्य की एक क्रिया पर दूसरी क्रिया निर्भर हो तब उसे हेतु हेतुमत भविष्य काल कहते हैं। मतलब जब पानी बरसेगा तभी तो फसल में उपज होगी। तो यहाँ पर जहाँ एक क्रिया पर दूसरी क्रिया निर्भर होती है तो उसे हेतु हेतु मद कहते हैं। जिसमें भूतकाल की एक क्रिया पर दूसरी क्रिया निर्भर होगी तो हेतु हेतु मद भूतकाल, यानी वर्षा हो जातीस तब वहाँ धान सुखेले बहाच जातीस कहता है, तो हेतु हेतु मद भूतकाल। और पानी गिरही तभे धान उपज ही कहता है, तो हेतु हेतु मद भविष्य काल होता है। और पूर्णता है तो पूर्ण भविष्य, और जहाँ भविष्य में कार्य अपूर्ण है तो अपूर्ण भविष्य कहलाता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब आते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, जवरिहा शब्द का लिंग बताइए। छत्तीसगढ़ के अंतर्गत यहाँ तीन प्रकार का लिंग पाया जाता है। एक लिंग होता है पुल्लिंग, एक होता है स्त्रीलिंग और एक होता है उभयलिंग। अंग्रेजी को फॉलो करते हुए छत्तीसगढ़ी भाषा में हमने तीन लिंग देखा है। जो किसी भी स्त्री या पुरुष जाति का बोध कराए उसे लिंग कहा जाता है। तो स्त्री जाति के सूचक को स्त्रीलिंग, पुरुष जाति के सूचक को पुल्लिंग, और ऐसे तत्व जो स्त्री या पुरुष में गिने नहीं जाते उसे नपुंसक लिंग कहते हैं, जो संस्कृत में है और इंग्लिश में न्यूटर जेंडर है, पर हिंदी भाषा में और छत्तीसगढ़ी भाषा में नपुंसक लिंग इस्तेमाल नहीं होता। लेकिन हिंदी भाषा में जो पद, व्यवसाय, कार्य है, उभय लिंग वाले तत्व जो हैं वो आवश्यकता के अनुसार पुल्लिंग की श्रेणी में गिने जाते हैं। जैसे कि प्रधानमंत्री, यदि वो डॉक्टर, चिकित्सक, प्रोफेसर कहता है, यदि वो महिला है किसी पद पर तो हम उसे चिकित्सक से चिकित्सिका कहते हैं, अध्यापक से अध्यापिका कहते हैं। लेकिन यदि अगर प्रधानमंत्री है तो महिला प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति है तो महिला राष्ट्रपति के नाम से संबोधित करते हैं। लेकिन छत्तीसगढ़ी भाषा में यदि हम देखें तो यहाँ उभय लिंग माना जाता है, जहाँ इक्वल एज के दो पर्सन, चाहे लड़का हो या लड़की हो, उन्हें उभय लिंग की श्रेणी में रखते हैं। चिरई, मनखे, जवरिहा, जावर यदि कहता है, ठीक है, तो ये सब उभय लिंग की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, अब आता है हमारे लिए अगला, जिसमें गिया भी आते हैं, मितान आते हैं, ये आपके उभय लिंग की श्रेणी में छत्तीसगढ़ी के अकॉर्डिंग आते हैं। ट्वेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन कहता है छत्तीसगढ़ी भाषा का जन्म हुआ है मागधी, अवधी, अर्धमागधी और बघेली। जब छत्तीसगढ़ी के बात कर रहे हैं तो भारत के अंदर चार भाषा परिवार प्रयोग किए जाते हैं, तो छत्तीसगढ़ के अंदर भी मुंडा भाषा परिवार, जिसे आग्नेय, आस्ट्रो एशियाटिक या आग्नेय भाषा परिवार कहते हैं, दूसरी द्रविड़ भाषा परिवार होती है। तो इसी द्रविड़ भाषा के बाद छत्तीसगढ़ की तीसरी भाषा परिवार है आर्य भाषा परिवार। और देखा जाए तो प्राचीन आर्य भाषा संस्कृत के वैदिक लौकिक के बाद जब मध्यकाल में प्राकृत भाषाओं का जन्म हुआ तो उसी प्राकृत भाषा का पहला स्वरूप था पाली और दूसरा स्वरूप प्राकृत का था अपभ्रंश। उसी अपभ्रंश की एक शाखा जो पश्चिम की ओर शौरसेनी थी, पूर्व की ओर मागधी थी, उसी के मध्य था अर्ध मागधी, जिसने वर्तमान समय में आगे जाकर पूर्वी हिंदी को जन्म दिया, जिसके अंतर्गत उस अर्धमागधी में इस छत्तीसगढ़ी की दो सहचरी बहनें अवधी और बघेली को रखा गया। तो कुल मिलाकर छत्तीसगढ़ी भाषा का जन्म अर्धमागधी से माना जाता है। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, वर यात्रा का छत्तीसगढ़ी रूप क्या है? वर यात्रा का छत्तीसगढ़ी रूप क्या है? तो पहला है आपका बर यात्रा, दूसरा है बर जात्रा, तीसरा है बारात और चौथा है आपका बरदी। तो बरदी जानवरों के समूह को कहते हैं। छत्तीसगढ़ी भाषा में वर यात्रा जो बारात होती, तो वर यात्रा पहली बात तत्सम शब्द है हिंदी का। वर यात्रा तत्सम शब्द है हिंदी का, जिससे तद्भव में हम बारात कहते हैं, यानी कि बारात। ठीक है, तो हिंदी में हम बारात कहते हैं। तो वर यात्रा तत्सम है जिसका तद्भव है बारात, और इसी बारात का छत्तीसगढ़ी रूप होता है आपका बारात। तो बारात दरवाजा में खड़े है कहता है, तो वर यात्रा का छत्तीसगढ़ी रूप है हमारे लिए बारात। और इस तरह आपके आज के वीडियो में मेरे द्वारा आपको 25 क्वेश्चन के अंतर्गत छत्तीसगढ़ी के कुछ विशेष पक्ष को सॉल्व करवाया गया है। आने वाले वीडियो में बचे हुए हिस्से जिससे अधिकांश प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि आपका वन वर्ड सब्सटीट्यूट हो गया, ठीक है, प्रशासनिक शब्दकोश, छत्तीसगढ़ी शब्दावली हो गया, और सबसे ज़्यादा संधि, समास, उप मुहावरा, लोकोक्ति से संबंधित प्रश्न आपको वहाँ पर पूछे जाते हैं। ठीक है, बचती है आपकी अविकारी शब्द, कारक रचनाएं, वाच्य परिवर्तन, इन सब की चर्चा हम आने वाले लेक्चर में करेंगे। ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि आज मैंने जो आपको समझाया है, समराइज करके भी मैंने आपको टॉपिक को क्लियर करके बताने की कोशिश की है। तो ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए। और सेकंड टॉपिक जो आपका आएगा, आपका सेकंड पार्ट जो छत्तीसगढ़ी भाषा के एमसीक्यू को लेकर होगा, तब तक मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार, ढेर सारा आशीर्वाद। तो मेरे सभी बच्चों को thank you so much and God bless you to all my बच्चा।